Welcome back to Commerce Nation guys, myself Abid. आज का ये जो वीडियो है बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज से मैं आपको हर दिन पांच MCQ मतलब पांच पार्ट में MCQ देने वाला हूं, जो कि टोटल मिलाकर के पचास प्रश्न हो जाएंगे MCQ के MCQ के तरह, ठीक है। तो ये जो MCQ होने वाला है वो जीके जीके के MCQ होने वाला है, और साथ ही साथ जो करंट मुद्दे चल रहे हैं, करंट current affairs के भी ऊपर होने वाला है, और ये जो एग्जाम में पूछे जाते हैं उसके बारे में, ठीक है। तो बेसिकली आपको एक दिन में पांच वीडियोस मिलेंगी, पांच पार्ट में अपन पचास क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। और ऐसा इसलिए मैं बता रहा हूं ताकि आपको पूरे याद करने के लिए, क्योंकि देखो यार आपको आपको जो जीके करना होता है ना उसको याद करना होता है, रट्टा मारना होता है, वो करना ही पड़ता है, राइट। तो मैं कहता हूं कि अब मैं इसको दो दस प्रश्न होंगे और आपको उसको उसको याद करने के लिए दो घंटे दिए जाएंगे। आप हालांकि एक दस मिनट में याद कर लोगे, लेकिन मैं फिर भी आपको दो घंटे दे रहा हूं ताकि आप उसको रिवाइज करते रहो, और कहीं ना कहीं एक दिन में अपन पचास क्वेश्चंस को करने वाले हैं, ठीक है। और ये दस मिनट की वीडियो ज्यादा से ज्यादा बनेगी, तो बस यही है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको जो पहली वीडियो मिलेगी ना वो आठ बजे मिलेगी, दूसरी दस बजे, तीसरी बारह बजे, फिर उसके बाद चौथी दो बजे और पांचवी चार बजे, यानी कि पांच वीडियोस एक दिन में देखने को मिलेंगे और हर एक पार्ट में आपको दस क्वेश्चन। तो आज के ये जो पहला पार्ट है ये, ठीक है, इस पार्ट वन में अपन दस क्वेश्चन को देखने वाले हैं, ठीक है। चलो आओ देखते हैं। पहला जो क्वेश्चन है हमारा वो है कि which state won World Habitat Award 2023 for its Jaga mission. Jaga mission Jaga mission दो हज़ार तेईस दो हज़ार तेईस का जो अवार्ड है वो किसको दिया गया था? तो पहली बात ये ओडिशा ने स्टार्ट किया था, तो ये जो दिया गया है वो ओडिशा को ही दिया गया है, ठीक है, आंसर डी, ठीक है, वो ओडिशा को ही दिया गया है। और अगर तुमसे कोई पूछ ले कि ये कब स्टार्ट किया गया था, जग्गा मिशन जो हुआ, जग्गा मिशन जो है वो कब स्टार्ट किया गया था, दो हज़ार दो हज़ार सत्रह में ये अवार्ड दिया जाता है, तब से स्टैब्लिश किया गया है, ये लॉन्च किया गया था, ठीक है, वर्ल्ड हैबिटेट अवार्ड, ठीक है, वर्ल्ड हैबिटेट अवार्ड, ठीक है। चलो आगे आते हैं दूसरा question, how many people will be awarded the Pravasi Bharatiya Samman awards this year. पहली बात बता देता हूं, ये जो स्टैब्लिश किया गया था वो दो हज़ार तीन में स्टैब्लिश किया गया था, तो ये भी तुमको पूछ सकता है कि कब स्टैब्लिश किया गया था या कब लॉन्च किया गया था। तो जो हमारा this year का मतलब दो हज़ार बाईस में, दो हज़ार बाईस में कितने लोगों को दिया गया था प्रवासीय प्रवासीय भारत प्रवासी भारतीय सम्मान अवार्ड्स कब दिया गया था? तो बेसिकली ये सत्ताईस लोगों को दिया गया। कितने लोगों को दिया गया? सत्ताईस लोगों को दिया गया। ये चौथा नहीं इसका, सत्ताईस लोगों को दिया गया, ठीक है, सत्ताईस लोगों को दिया गया है, तो ये भी तुमको पता होना चाहिए। अगले क्वेश्चंस पे आते हैं। अगला जो क्वेश्चन है वो है हमारा कि दानिश सिद्दीकी, दानिश सिद्दीकी जो कि जिनका इंतकाल हो चुका है, जो डेथ कर गए हैं, ठीक है, उनके बारे में posthumously got which cities press clubs reading award. तो बेसिकली इसका जो आंसर है वो मुंबई मुंबई आंसर हो जाएगा इसका, ठीक है। जो हमारा थर्ड का आंसर है वो हो जाएगा मुंबई, क्योंकि ये मुंबई के रहने वाले भी थे, ठीक है, मुंबई है। और ये जो ये जो है वो दानिश सिद्दीकी के मर जाने के बाद, ठीक है, जो अवार्ड इनको मिला है वो press club reading award Mumbai के, ठीक है, विच सिटीज मतलब मुंबई के रहने वाले थे। समझ में आगे आते हैं नेक्स्ट Which which IIT, ठीक है, Indian Institute of Technology won Wharton QS Reimagine Education Award 2022, मतलब what Wharton QS Reimagine Education Award किसको दिया गया था? आईआईटी मद्रास, आईआईटी दिल्ली, ठीक है, आईआईटी कानपुर, आईआईटी खड़गपुर, ठीक है, खड़गपुर किसको दिया गया था? ठीक है, तो ये जो हमारा अवार्ड दिया गया था वो दिया गया था बेसिकली आईआईटी मद्रास को, ठीक है, किसको दिया गया था? आईआईटी मद्रास को दिया गया था, ठीक है, सॉरी कहाँ गया, IIT Madras, yes IIT Madras, IIT Madras, ठीक है। चलो नेक्स्ट पे आते हैं। अब हमारा अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है, who has awarded the Eklavya award 2022, who was awarded the Eklavya award 2022। पहली बात बता देता हूं कि ये जो एकलव्य अवार्ड है ना वो स्पोर्ट में जो सबसे बेहतरीन प्रदर्शन करता है, जो बेहतरीन मतलब बहुत अच्छा प्रदर्शन करता है, दिखाता है अपने खेल को, तो उसको ये एकलव्य अवार्ड दिया जाता है। तो ये बेसिकली ये किसको दिया गया था एकलव्य अवार्ड 2022 को, ठीक है। तो बेसिकली इसका जो आंसर हो जाएगा वो है हिमा दास। हिमा दास को 2022 का एकलव्य का, ठीक है, एकलव्य अवार्ड 2022 दिया गया था हिमा दास, ठीक है। आगे वाले क्वेश्चंस पे आते हैं। आगे वाला क्वेश्चन क्या दिया भैया कि who was the awarded the first awarded the first Rohini Nayyar prize for the outstanding contribution in rural development. Rural development में जो uh, सबसे बेस्ट कंट्रीब्यूशन किया है, ठीक है, तो कौन सा भैया, first Rohini Nayyar prize for the outstanding contribution to rural development. तो मैं आपको बता देना चाहता हूं इसका जो आंसर है वो नीलम अरोरा है, ठीक है, ये याद कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है, नीलम अरोरा, ठीक है, ये पता नहीं कहाँ गया, हाँ नीलम अरोरा, आंसर नंबर बी, ठीक है, इसको तुम याद कर लेना। आगे आते हैं, who received the Win Future Special Prize 2022, Girish Patel, Thalapathy Pradeep, Goldie Bhal या फिर उषा उषा प्रकाश। ये जो हमारा अवार्ड दिया गया था ये बेसिकली आंसर हो जाएगा इसका थलापति प्रदीप, ठीक है, इसको भी तुम याद कर लेना भाई, ठीक है, MCQ के साथ आए हैं, ज्यादा कुछ नहीं, बस आंसर के बारे में बात करेंगे और जीके में तुमको बस याद ही करना होता है। और हाँ, अगर तुमको इसका डिटेल लेक्चर चाहिए कि भैया ये क्या होता है, ये अवार्ड किसको दिया जाता है, ये अवार्ड, तो आप अभी आप हमारे कोर्स को परचेस करते कर सकते हैं, जिसमें आपको सारी चीज इसमें बताई जाएगी कि क्या कैसे हुआ है, ठीक है, और वहां पे जाकर के आप सारे डिस्कशन यहाँ पर कर लेना, ठीक है। चलो आगे आते हैं, हालांकि ये ये तुमको बस याद ही करना है। आगे आते हैं, who receive the Win Future specialism, ये मैंने बता दिया है, ठीक है, सेवन का मैंने आई थिंक बता दिया है, थलापति प्रदीप होंगे इसके, ठीक है। चलो आगे आते हैं, which India for the bag two Golden Globe Awards nominations, किस फिल्म ने, फिर किस इंडियन फिल्म ने, ठीक है, गोल्डन ग्लोब अवार्ड नॉमिनेशंस पाया था, ठीक है, तो बेसिकली वो ट्रिपल आर है, बहुत अच्छी मूवी थी, मैंने देखी थी, ठीक है। चलो आगे आते हैं, Ashleigh Ashleigh Barty has won the prestigious Don award, Don award for the second time in which country? American, Haiti, Australia. तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो आ जाएगा ऑस्ट्रेलिया। कहाँ का? ऑस्ट्रेलिया। देखो ये भी याद कर लेना, ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। चलो आगे आते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन पे आते हैं। Who won gold in uh, gold win women's air pistol national champion 2022? देखो women air pistol national champion 2022 में किसने जीता था भैया गोल्ड मेडल, जो किसने किसने जीता था? तो यहाँ पर है सुषमा है, शिवांगी है, आशा है और दिव्या है। तो बेसिकली दिव्या ने क्या किया था, दिव्या ने आ, ये अवार्ड को जीता था, ठीक है। ये दस क्वेश्चन होते हैं और आई थिंक मेरे हिसाब से सात आठ ही मिनट में कंप्लीट कर लिया हमने, तो ये आपके लिए ज्यादा बेनिफिट हो सकता है। सात आठ मिनट में दस MCQ को देखो और अच्छी बात हो जाएगी, ठीक है। तो अगर आपको खुद से ट्राई करना है ना, अगर आपने पढ़ा होगा तो खुद से ट्राई करना है तो वीडियो को पोस्ट कर लिया करो, बहुत अच्छा हो सकता है, ठीक है। MCQ प्रैक्टिस आपका हो सकता है, ठीक है। तो इस वाली वीडियो में बस इतना ही, और अगर आपको इसको डिटेल और एक्सप्लेनेशन ये सारी चीज़ें चाहिए तो आप हमारे कोर्स को भी परचेस कर सकते हो। अच्छी तरीके से वहाँ पर इसका डिस्कशन किया जाएगा कि बेसिकली ये women air pistol national champion कब कब हेल्ड होता है, बेसिकली कितनी बार होता है, तो ये सारी चीज़ें वहाँ पे डिस्कस की जाएंगी, ठीक है। तो चलो बस आज के लिए इतना ही, मिलेंगे बारह बजे वाले में, बारह बजे सॉरी दस बजे वाली वीडियो को देखना ना भूलिएगा, जहां पे अपन पार्ट टू को डिस्कस करेंगे, ठीक है। पार्ट टू को डिस्कस करेंगे, ठीक है, ये पार्ट टू डिस्कस करेंगे और यहाँ पे भी करीब दस क्वेश्चंस होंगे टोटल मिलाकर के आपके पचास क्वेश्चन एक दिन में कंप्लीट करा दें करा दिया जाएगा, ठीक है। तो मिलेंगे नेक्स्ट वाले सेशन में, तब तक टेक केयर, बाय बाय, ख्याल रखिएगा। जो भी दिक्कत जो भी परेशानी आती है पूछ लेना, बाय बाय।